जय हिंद। नीट का एडमिट कार्ड 9 सितंबर को आप डाउनलोड कर पाएंगे, ये ऑफिशियल वेबसाइट पे भी दिया जा रहा है। और साथ साथ ये देख सोचिए कि जब किसी भी एग्ज़ाम को होता है उसका एडमिट कार्ड कम से कम 20 दिन पहले रिलीज़ कर दिया जाता है, लेकिन ये शायद पहली बार इतिहास में होगा कि एग्ज़ामिनेशन से 3 दिन पहले एडमिट कार्ड इशू हो रहा है, क्योंकि 12 सितंबर को एग्ज़ाम है। इसके पीछे जो रीज़न है, ये nta भी अभी भी कंफ्यूज है कि क्या वो 12 सितंबर को एग्ज़ाम कंडक्ट कर पाएगी, लेकिन अपने वो शोर से अपने ये से मेहनत ये कर रही है या टारगेट लेके चल रही है कि 12 तारीख को एग्ज़ाम ले लेंगे। नीट का एग्ज़ामिनेशन के लिए जो पार्टीशन डाला गया था उसकी सुनवाई जो सुप्रीम कोर्ट ने कल यानी कि 3 सितंबर को सुनवाई करने जा रही है। उम्मीद करते हैं कि हमारे जो बच्चे हैं उनके हक में ये फैसला आए सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि एग्ज़ामिनेशन अगर postponed होता है तो रेगुलर कैंडिडेट के साथ साथ प्राइवेट कंपार्टमेंटल इम्प्रूवमेंट बच्चे वाले भी हमारे एग्ज़ामिनेशन में पार्टिसिपेट कर सकेंगे, क्योंकि वो भी एग्ज़ामिनेशन की तैयारी कर रहे थे बहुत दिनों से और सब कोई अपने अपने प्रिपरेशन में लगे हुए हैं। सो उम्मीद करते हैं गवर्नमेंट एक सही और बेहतर डिसीज़न लेगी, जो इसका फैसला जो है वो आज भी हमें शाम तक मिलेगा, क्योंकि इसके पीछे रीज़न है कि nta और शिक्षा मंत्री के साथ एक बैठक की जा रही है जिसमें यह निर्णय लिया जा रहा है कि अगर नीट के एग्ज़ाम को कितने दिनों तक शिफ्ट किया जा सकता है। उम्मीद करते हैं गाइस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिए और लोगों तक ज़रूर पहुंचाइए। जैसे कुछ अप टू डेट आता है मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।